आपने एलोवेरा के बारे में तो बहुत सारे फाइदमिन उप्योग सुने होंगे ये एक रस से भारा ऐसा पौदा है जो कोस्मेटिक्स, फार्मा इंडास्ट्री और खादे पदार्त में भी भारी मात्रा में यूज किया जाता है आज हमारे इस वीडियो में हम आपको एलोवेरा के सारे फाइदमिन उप्योग को एक एक करके बताएंगे कुछ सुने और कुछ चौगा देने वाले अंसुने उप्योग तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं बड़ शुरू करने से पहले हमारे चानल से लेटिस्ट अप्डेट पाने के लिए हमारी चानल आज काई गुरू को सब्सक्राइब करना ना भूले उपरी चोट या जलने के घाव और कीने की काट का इलाज यह एंटी इंफ्लेमेटरी है यानि कि यह शरीर में अगर कहीं घाव की वज़े से जलन या सूजन होता है तो यह उसे रोपता है आपको अलोवीरा का जैल सिर्फ घाव पर लगाना है और छोड़ देना है यह जब दिल पे जो जलन मैसूस होती है उसे शान्त करता है यह आपको गैस्ट्रिक अलसर से भी बचाता है इसमें एंटी ऑक्सिदेंस और पोटेशियम है जो आपके शरीर के पानी के मात्रा को और चुस्ति को बनाए रखता है स्ट्रेच मार्क्स को निकालता है प्रेगनेंसी के बाद या वेट लॉस के बाद हमें स्ट्रेच मार्क्स आते हैं जो इस जेल से लगाने से या अलोविरा के साबुन से नहाने से निकलता है बालो को घना बनाता है इसका जेल बालो में लगाने से ये बालो को तेजी से घना बना देता है मेकप रिमूवर का काम करता है इसे आप आपके चेहरे से मेकप को निकालने के लिए इस्तमाल कर सकते हैं यह उन केमिकल वाले मेकप रिमोवर से कहीं ज्यादा बहतर है। चहरे पर यह जेल लगाए और गीले कपड़े से पोचते हैं। चहरे पर से पिंपल और एकने को कम करता है। इसके जेल को चहरे पर लगाने से या अलोविरा का जूस पीने से हमारे चहरे से तेल का निर्मान कम होता है और इसके एंटी बैक्टीरियल तत्व किटानों का नाश करते हैं। जिससे पिंपल्स और एकने कम हो जाते हैं। फटी एडियो को कोमल बनाता है। अलुवियरा का जेल फती एडियों पर लगाने से एडिया को कोमल बनाती है। रात को जेल लगाकर सौक्स पहनकर सो जाये। यह लगातार करने से एडिया रूखे-पच से फटेगी नहीं। शेविंग जेल की तरह इस्तमाल कर सकते हैं। अलोविरा जेल के विशेश तत्वा त्वचा को कूमल बनाते हैं जिससे वो मॉइस्टुराइजर का काम करते हैं और रेजर से छोटी मोणी छोटों को भी जट से भर देता है। डाइबिटीज को नियंत्रित करता है। अलोविरा का जेल, ज्यूस का सेवन, 90% लोगों के डाइबिटीज के नियंत्रित में लाने के ख्षमता रखता है। डैंडराफ से चुटकारा, इसके एंटी बैक्तिरियन और मॉइस्टुराइजिन तत्वा सर को स्वस्थ और तंगदूरस्त रखता है। बालो को कर्ल करने में मदद करता है। बालो को कर्ल करते वक्त आपको हैर जेल्स का इस्तमाल करना पड़ता है। हैर जेल और हैर स्प्रेस केमिकल से भरे रहते हैं जिससे आपके बालो का भारी नुकसान होता है। तो अगर आपको आपके बालों को पुत्रती तरीके से करल करना है, तो आप अलोविरा का जेल को थोड़े से नारियल देल के साथ मिक्स करके आपके करल्स को डिफाइन कर सकते हैं. आर्ट्राइस डिस्ट का दर्थ कम करता है. अलोविरा जेल, जूस का सेवन, अल्टराइटरिस के जुड़े दर्थ का निवारन करता है पेट और लंग कैंसर से बचाता है रीसर्ट से ये पाया गया है कि अलोविरा का जेल या जूस के सेवन से पेट की या स्मोकिंग द्वारा हुए लंग कैंसर से बचाता है इस पर रीसर्च और जारी है जूरियों को आने से रोपता है आलोविरा जेल को शरीर पर लगाने से त्वचा की इलास्टिसिटी यानि की खिचाफ बढ़ता है और जूरिया नहीं आती जिससे आप ज्यादा जवान लगने लगते हैं लेकिन ये असर आपको 90 दिनों की नियमिट इस्तमाल से ही नजर आएगा कोलेस्टरोल को घटाता है आलोविरा जेल जूस का सेवन से कोलेस्टरोल और ब्लड शुगन मियंत्रन में रहता है और आपको दिल की बिमार्या नहीं होती आपकी इम्म्यूनिटी को बढ़ाता है आलोविरा में बहुत सारे एंटि आक्सिदेंस और वाइट ब्लड सेल्स है यानि की सफेद रख कोशिका को बढ़ाने वाले तत्व है जिससे आपके शरीर को वाइरल और पैक्टीरियल की टानों से जूझने की ताकत मिलती है और आ आपके तंदुरुस्ती बढ़ाता है और आपकी चीजों को याद रखने की शम्ता आपकी एकग्रता आपके एमोशन को संभालने की शम्ता को सुधाता है तो दोस्तों यह थे कुछ फाइदे जो हम आप तक लेके आए हैं अगर आपको भी ऐसे ही कुछ और फाइदे के बा कुछ दूना देजर।